स्टार प्लस के ऐतिहासिक शो CHANDRA-नंदिनी की कहानी में काफ़ी सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स के बाद कहानी अब एक ऐसे मोड़ पर पहुंच गई है जहां बिंदुसार ने धर्मा को अपना गुलाम बना लिया है। CHANDRA-नंदिनी के रिसेंट ट्रैक में अब तक आपने देखा कि चित्रलेखा और बिंदुसार की शादी होने वाली है, लेकिन चित्रलेखा बिंदुसार से शादी नहीं करना चाहती क्योंकि वो भद्रकेतु से प्यार करती है। इसलिए वो धर्मा के पास मदद के लिए जाती है और उससे कहती है कि वो बिंदुसार से शादी करना नहीं चाहती, जिसके बाद धर्मा चित्रलेखा को उसके प्यार से मिलाने का वादा करती है और खुद चित्रलेखा को मगध महल से भगा देती है। लेकिन मगध महल में शादी की पूरी तैयारी हो चुकी होती है। बिंदुसार दुल्हा बनकर मंडप में पहुंच जाता है। ऐसी हालत में धर्मा खुद दुल्हन के कपड़े में मंडप में बैठ जाती है और कुछ इस तरीके से बिंदुसार और धर्मा की शादी हो जाती है। लेकिन बिंदुसार धर्मा से बेहद नफरत करता है, इसलिए वो धर्मा को दुल्हन बनाकर नहीं रखना चाहता। इधर हैलेना भी नंदिनी से बदला लेना चाहती है, इसलिए वो बिंदुसार से कहती है कि वो धर्मा को अपना गुलाम बना ले और उसे टॉर्चर करे। अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि दूसरों के हक की लड़ाई लड़ने वाली धर्मा क्या ये सब बर्दाश्त कर पाएगी या फिर कहानी में कोई नया ट्विस्ट आएगा। न्यूज़ रूम से तस्कीन हुसैन की रिपोर्ट।